कॉन्स्टिट्यूशन में तो कहीं नहीं लिखा ना कि गवर्नर सैंक्शन दे सकता है। ये तो कॉन्स्टिट्यूशन में नहीं लिखा प्रोसिक्यूशन का। कब दे सकता है, कैसे दे सकता है। तो ये मामला अदालतों ने तय किया है। सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा है कि अगर चीफ मिनिस्टर के ऊपर कोई आरोप होगा तो उसकी सैंक्शनिंग अथॉरिटी केवल गवर्नर हो सकती है, क्योंकि कैबिनेट तो अनुमति नहीं दे सकती, क्योंकि कैबिनेट तो चीफ मिनिस्टर के अधीन है। तो इसलिए ये एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। कई फैसले हाई कोर्ट के भी कि ये अनुमति गवर्नर दे सकता है। लेकिन कब दे सकता है, कैसे दे सकता है, क्या प्रोसीजर अडॉप्ट करना पड़ेगा, ये तो संविधान नहीं बताता, ना कोई कोर्ट बताती है। अब कानून कहता है कि उनके अप्रूवल बिना कोई जाँच नहीं हो सकती, उनके अप्रूवल बिना कोई आगे नहीं बढ़ सकता, कॉग्निजेंस नहीं हो सकती, मतलब कि कोर्ट कॉग्निजेंस नहीं ले सकता, राइट। तो अगर कोई प्राइवेट कंप्लेंट डालता है तो जब प्राइवेट कंप्लेंट जाती है तो वो कोर्ट मजिस्ट्रेट तय करता है कि कोई उल्लंघन हुआ है कि नहीं। ये क्या मामला ऐसा है कि बिना मैजिस्ट्रेट के देखे हुए गवर्नर तय करेगा कि के आरोपी के प्रति आरोप सही है? गवर्नर तय करेगा। हमारे हिसाब से गवर्नर का कोई ऐसा हक नहीं है, संवैधानिक हक, कि वो जज बन जाए। तो एक गवर्नर एक ऐसी अथॉरिटी बन गई है जिसके जिसकी जिस जिसके कामकाज से सरकारें गिराई जा सकती है। कि जाँच होगी, फिर कहेंगे साहब जाँच कैसे करें, चीफ मिनिस्टर तो यहाँ कायम है, या तो चीफ मिनिस्टर इस्तीफा दे, ठीक है, या जाँच सीबीआई को जानी चाहिए। अगर सीबीआई को गई तो आपको मालूम है क्या होगा। तो एक षड्यंत्र है, सरकारें गिराने का षड्यंत्र है।